इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम Google photo में photo, वीडियो या फिर हम किसी भी फाइल का बैकअप जो है बंद कैसे करते हैं। पिछली कई वीडियो में मैं आपके लिए बता चुका हूं कि हम Google photo में photo, वीडियो या फिर किसी भी फाइल का backup on kaise karte hain. ये मेरे पास एक कमेंट्स भी आया था कि हम Google photo में photo का जो है बैकअप बंद कैसे करें। Google photo पर मैं कई वीडियो बना चुका हूं, उन सभी वीडियो की प्लेलिस्ट का लिंक आपके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से उन सभी वीडियो को देख सकते हैं और Google photo के बारे में अधिक जानकारी पा सकते हैं। photo में हम photo का बैकअप बंद कैसे करते हैं ये जानने के लिए हम Google photo को ओपन करेंगे। Google photo को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके लिए कॉर्नर में सबसे ऊपर यहाँ पर ये photo दिख रहा है लोगो, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर है फ़ोटो सेटिंग, इस पर हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं सबसे ऊपर हमारे पास ऑप्शन है बैकअप एंड सिंक, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ मैं आपके लिए बता दूँ कि ये सबसे ऊपर हमारे पास ये ऑप्शन है। मान लीजिए अगर हमें फ़ोटो का बैकअप ऑन करना है या फिर और ऑफ़ करना है तो हमें इसी ऑप्शन की मदद से हम ये कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी मेरे मोबाइल में जो है बैकअप का ऑप्शन जो है ऑन है। अब यहाँ से मैं इस बैकअप के ऑप्शन को जो है ऑफ़ कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं अब मेरे मोबाइल में फ़ोटो, वीडियो या फिर किसी भी फाइल का बैकअप नहीं लिया जाएगा। अब मेरे मोबाइल में ये ऑप्शन बंद हो चुका है। इसी तरह से आपके लिए ये चालू करना है तो आपके लिए इसे ऑन कर देना है। और इसके बाद ये आपसे अपनी ईमेल आईडी पूछेगा कि आप किस ईमेल आईडी पर ये बैकअप लेना चाहते हैं, तो आपके लिए ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना है। और इसी तरह से यहाँ पर आपके लिए फोल्डर भी हैं, आप इनमें से किसी फोल्डर को भी चुन सकते हैं पर्सनली। इस तरह से आप Google photo में photo का बैकअप ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ।